हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है current affairs in 10 Unacademy. जी हाँ दोस्तों, one stop the solution all the current affairs in India. Bank हो, SSC हो, बीपीएससी हो, यूपीएससी हो, हर एक एग्जाम के current affairs मिलेंगे आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। चैनल का नाम याद रखिएगा current affairs in 10। Session को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों बता दें कि मेरा नाम है Ravi Pratap कर्ण। मेरे पास 9 सालों का पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और इससे पहले मैं कई सारे इंस्टीट्यूशंस में पढ़ा चुका हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल फोन में ये Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करनी है, मैंडेटरी है ये, याद रखिएगा Unacademy लर्निंग ऐप। जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो आपको क्या होता है, Unacademy की बात करें तो 30 से ज़्यादा कैटेगरीज पर अलग अलग सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो सबसे पहले क्या करना, Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करनी है। फिर जाना है आपको कहाँ, मैनेज गोल, फिर Subscription में जाना है और Subscription में जाकर के मेरा ये रेफरल कोड यूज करना RPK10 और आपको 10% तक का डिस्काउंट मिलेगा। आपके लिए मैंने बनाया Telegram Channel, आप इस लिंक के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं जहां की एग्जाम से रिलेटेड अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। Bank Subscription की बात करें तो हमारे पास 1 महीने, 3 महीने, 6 महीने, 12 महीने और 24 महीने के Subscription है। जहां आप अगर एक साल के लिए Subscription लेते हैं तो उसके लिए फी है टोटल 6000 और 2 सालों के लिए कितनी, तो 7200 रुपये। लेकिन जैसे ही मेरा आप रेफरल कोड यूज करेंगे तो आपको 10% तक का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि जहां पर फी थी 6000 वहां लाएंगे 5400 और जहां पर फी थी 7200 वहां लाएंगे 6480 रुपये। तो मेरा ये रेफरल कोड याद रखिएगा RPK10। आज जो मेरा current affairs का सेशन है वो स्पेशली बेस्ड है क्या, तो SSC bank and state level exam के। पहला क्वेश्चन है कि who has been appointed as the new vice president and chief economist of World Bank Group. किन्हें विश्व Bank समूह के नए उपाध्यक्ष मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया है? पहला ऑप्शन है कार्मेन रेनहार्ट और दूसरा ऑप्शन है अंशुला कांत और चौथा ऑप्शन है डॉक्टर हर्षवर्धन, पांचवा और चौथा ऑप्शन है दिलीप ओमेन और पांचवा ऑप्शन आप समझिए not, none of these. तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा कार्मेन रेनहार्ट। यानी कि विश्व Bank के नए उपाध्यक्ष मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया है किनको, तो Carmen Reinhart. Carmen Reinhart has appointed as the new vice president and chief economist of the World Bank Group. यानी कि कार्मेन रेनहार्ट को अभी new vice president chief economist घोषित किया गया है किसका, तो वर्ल्ड Bank ग्रुप का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सविता कुमारी और अंकित सिसोदिया को हाल ही में नेशनल डोपिंग रोधी एजेंसी द्वारा निलंबित कर दिया गया, वो किन खेलों से जुड़ी हुई है? क्वेश्चन है सविता कुमारी और अंकित सिसोदिया को हाल ही में नेशनल डोपिंग रोधी एजेंसी द्वारा निलंबित कर दिया गया है, वह किन खेलों से जुड़ी हुई है? पहला ऑप्शन है टेनिस, दूसरा है टेबल टेनिस, तीसरा बैडमिंटन, चौथा है पावर लिफ्टिंग। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, पावर लिफ्टिंग। यानी सविता कुमारी और अंकित सिसोदिया को अभी हाल ही में नाडा यानी कि नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी द्वारा निलंबित कर दिया गया, वो किन खेलों से जुड़ी हुई थी, तो पावर लिफ्टिंग। यानी कि Savita Kumari and Ankit Sisodia Have been recently suspended by the National Anti-Doping Agency and are associated with power lifting. NADA का फुल फॉर्म है National Anti Doping Agency. Next question है कि World Bank announced $160 billion assistance to how many countries? विश्व Bank के कितने देशों को 160 बिलियन डॉलर की सहायता की घोषणा की है? यानी कि विश्व Bank ने वर्तमान में कितने देशों को 160 बिलियन डॉलर की सहायता की घोषणा की है? पहला ऑप्शन 110, दूसरा ऑप्शन है 100, तीसरा 105 और चौथा है 102। तो इसका आंसर क्या होगा? 100 बिलियन डॉलर। यानी कि the World Bank Group pledges to make available 160 billion in grants and financial support over 15th month period to help developing countries respond to the health, social and economic impact of COVID-19 and the economic shutdown in advanced countries. यानी क्वेश्चन है नेक्स्ट कि which country acquired 10% stake in conversational AI startup Voicegen। यानी कहने का मीनिंग है क्या कि वाइजेन यानी किस कंपनी ने संवादी AI startup वाइजेन में 10% हिस्सेदारी हासिल की है? पहला ऑप्शन है जियो, दूसरा ऑप्शन है वोडाफोन आइडिया लिमिटेड, तीसरा ऑप्शन है भारती एयरटेल और चौथा ऑप्शन है कौन सा? तो BSNL। यानी कि किस कंपनी ने संवादी AI startup वाइजन में 10% हिस्सेदारी की हासिल की है? पहला ऑप्शन है जियो, दूसरा ऑप्शन है वोडाफोन आइडिया लिमिटेड, तीसरा भारती एयरटेल, चौथा ऑप्शन है BSNL। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? भारती एयरटेल। यानी कि Bharti Airtel has acquired 10% stake in Gurgaon based startup Vision, which focus on conversational artificial intelligence technologies. Next question है कि which state CM inaugurated Shram Siddhi Abhiyan. याद रखिएगा, which state CM inaugurated Shram Siddhi Abhiyan to provide job to labours. मजदूरों को रोजगार देने के लिए किस राज्य के मुख्यमंत्री ने श्रम सिद्धि अभियान का उद्घाटन किया? पहला ऑप्शन है मध्य प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, तीसरा बिहार और चौथा ओडिशा। इसका जो आंसर है वो क्या होगा? मध्य प्रदेश। यानी कि Madhya Pradesh state CM inaugurated Shram Siddhi Abhiyan to provide job to labourers. Next question है कि who become world highest paid athlete, यानी कि दुनिया का सबसे अधिक भुगतान पाने वाला एथलीट कौन बना है? पहला ऑप्शन है विराट कोहली, दूसरा ऑप्शन है सचिन तेंदुलकर, तीसरा है नाओमी ओसाका और चौथा है पीवी सिंधु। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? तो सही आंसर होगा नाओमी ओसाका।
नाओमी ओसाका की बात करें तो tennis star Naomi Osaka become world highest paid athlete, यानी कि सबसे ज्यादा पेड पैसा पाने वाली जो खिलाड़ी है एथलीट, उसका नाम है नाओमी ओसाका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which IIT discover new methods to prevent memory loss due to Alzheimer. Alzheimer के कारण स्मृति हानि को रोकने के लिए कौन से आईआईटी ने अभी नए तरीकों का पता लगाया है? पहला ऑप्शन आईआईटी दिल्ली, दूसरा ऑप्शन आईआईटी गुवाहाटी, तीसरा ऑप्शन आईआईटी मुंबई और चौथा ऑप्शन है आईआईटी कानपुर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? आईआईटी गुवाहाटी, यानी researchers of Indian Institute of Technology IIT Guwahati have discovered new ways to preventing or reducing short term memory losses associated with Alzheimer's syndrome. Next question है कि who has authored a book titled Hope on My Adventures on Boat, Trains and Planes, यानी कि किसने Hope on My Adventures on Boat, Trains and Planes नामक पुस्तक लिखी है? पहला ऑप्शन है अनीता देसाई, दूसरा ऑप्शन है अरुंधति रॉय, तीसरा ऑप्शन है किरण देसाई, चौथा ऑप्शन है रस्किन बॉन्ड। इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? तो रस्किन बॉन्ड, यानी कि रस्किन बॉन्ड ने अभी हाल ही में किताब लिखा कौन सा? Hope on My Adventure on Boats, Train and Planes, released on his 86th birthday. Ruskin Bond की किताब है हाल ही की, Hope on My Adventures on Boat, Trains and Planes, released on his 86th birthday. Next question है कि World Turtle Day is observed on, World Turtle Day is observed on, विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? पहला ऑप्शन है 22 में, दूसरा ऑप्शन 20 में, तीसरा ऑप्शन 23 में और चौथा ऑप्शन है 21 में, यानी पहला ऑप्शन 22 मई, 20 मई, 23 मई और 21 मई। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? तो 23 में। वर्ल्ड टर्टल डे किस दिन मनाया जाता है? तो 23 मई को। World Turtle Day observed on 23 May. Next question है कि Earth Day is observed on, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? पहला ऑप्शन है 21 मई, दूसरा ऑप्शन है 22 अप्रैल, तीसरा ऑप्शन है 25 अप्रैल और चौथा ऑप्शन है 22 मई। इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? तो 22 अप्रैल, यानी कि 22 अप्रैल, यानी कि Earth Day is observed on 22 April. Theme है क्लाइमेट एक्शन। Thank you दोस्तों, अगर ये मेरा सेशन आपको पसंद आया तो आप जाइए यूट्यूब चैनल पर current affairs in 10 channel पर जाकर कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करिए और मेरा जो Telegram Channel है उसका नाम है GA bye, याद रखिएगा Ravi Pratap कर्ण, मेरा नाम है Ravi Pratap कर्ण और मेरा ही शॉर्ट जो कोड बनाया गया है रेफरल कोड इंस्टेंट डिस्काउंट के लिए वो है RPK10। तो याद रखिएगा RPK10 जैसे ही आप डालेंगे तो आपको 10% तक का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि आप सबसे पहले क्या करिएगा, Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करिए मोबाइल में, फिर मैनेज गोल में जाइए, फिर Bank SSC Subscription और मेरा ये कोड यूज करिए RPK10, Ravi Pratap Karn 10। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे तो आपको 10% तक का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you, thank you so much.